जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। तो साथियों, डेली की तरह आज भी लेकर आ चुके हैं आप सभी के लिए एक नई वैकेंसी के बारे में जानकारी। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये नोटिफिकेशन जारी किया गया डीआरडीओ की तरफ से, जिसका लोकेशन हैदराबाद रखा गया है। यदि आप इस फॉर्म को अप्लाई करते हैं तो आपको ट्रेनिंग के लिए बुलाया जाएगा हैदराबाद, इस बात को आप ध्यान रखिएगा। और साथियों, ये वैकेंसी निकल के आ रही है अप्रेंटिसशिप के पद पर, तो इसमें काफ़ी आपको सुनहरा मौका मिल रहा है। यदि आप लोग फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इस वीडियो के माध्यम से आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं कैसे आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे और फॉर्म भरने के बाद आपका सिलेक्शन कैसे होगा, क्या इसका प्रोसेस रखा गया है, तो सारी प्रक्रिया आप ध्यान से देखिएगा। नीचे आप आ जाएंगे साथियों नोटिफिकेशन को स्क्रॉल करते हुए, तो यहाँ पर आपको ट्रेड देखने को मिल जाता है, किन किन ट्रेडों पर ये भर्ती निकल के आ रही है। तो पहले नंबर पे आपको ट्रेड देखने को मिल जाता है फिटर का, दूसरे नंबर पे टर्नर का, तीसरे नंबर पे मशीनिस्ट का, इसके बाद वेल्डर का, इसके बाद इलेक्ट्रीशियन का, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का, computer operator and programming assistant का, इसके बाद कारपेंटर का, इसके बाद बुक बाइंडर का। टोटल यदि बात करें साथियों सीट की, तो यहाँ पर आप काउंट करके देख सकते हैं, फिटर के लिए 20 है, टर्नर के लिए 8 है, मशीनिस्ट के लिए 16 है, वेल्डर के लिए 4 है, इलेक्ट्रीशियन के लिए 12 है, इलेक्ट्रॉनिक के लिए 4 है, इसके बाद computer operator and programming assistant के लिए 60 है, कारपेंटर के लिए 2 है और बुक बाइंडर के लिए यहाँ पर 1 देखने को मिल जाता है। क्वालिफिकेशन की बात करें साथियों, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्वालिफिकेशन में साफ तौर पे लिखा गया है ITI पास, मतलब कि आपका जो कोर्स होना चाहिए वो कंप्लीट होना चाहिए ITI का। ऐसा नहीं कि आप रनिंग कंडीशन में हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल आपका कंप्लीट होना चाहिए। नीचे आप आ जाएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए, तो ये जो एप्लीकेशन है कहाँ से अप्लाई किया जाएगा उसका भी आपको यहाँ पर वेबसाइट देखने को मिल जाता है। वैसे मैंने आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो गूगल फॉर्म एक खुलेगा और उसमें आपको सारी प्रक्रिया आपको फिल करना है और फिल करके आपको सबमिट कर देना है और आपका फॉर्म फिलअप हो जाएगा। अब बात करते हैं साथियों सिलेक्शन के बारे में, सिलेक्शन इसमें कैसे आपका होने वाला है। तो इसमें जो आपका सिलेक्शन होगा किसी भी तरह का एग्जाम नहीं होने वाला है, ना ही किसी तरह का इंटरव्यू होने वाला है। इसमें जो आपका सिलेक्शन होगा साथियों मेरिट बेस पे होने वाला है, जिसमें केवल केवल ITI के छात्र अप्लाई कर पाएंगे। जो छात्र एनसीवीटी से ITI कर चुके हैं या एससीवीटी से, क्योंकि आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, साफ तौर पे यहाँ पर लिखा भी गया है candidate who have passed ITI qualify examination form NCVT and SCVT. कहने का मतलब ये कि केवल ITI का जो छात्र कोर्स कंप्लीट कर चुके हैं वही लोग अप्लाई कर पाएंगे, जो छात्र एनसीवीटी से या एससीवीटी से कंप्लीट कर चुके हैं। नीचे आप आ जाएंगे साथ ही स्क्रॉल करते हुए, तो यहाँ पर किन किन डॉक्यूमेंट की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है इसके बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है। तो ए नंबर पे यहाँ पे कहा जा रहा है पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर फिटनेस सर्टिफिकेट होना चाहिए, दसवीं का सर्टिफिकेट, ITI का सर्टिफिकेट, जाति प्रमाण पत्र। इसके बाद यहाँ पर सारे जो पासबुक जो भी आपके पास है जिस भी बैंक का उसका पासबुक का यहाँ पर टू कॉपी लगेगा, आधार कार्ड लगेगा और इसके बाद फोटो साइज आपका पासपोर्ट साइज फोटो लगेगा। इसके बाद यहाँ पर जो आपका सिग्नेचर होगा उसका फोटो लगेगा। ये सभी चीज़ें आपको फिलअप करना होगा। और ये कब तक अप्लाई किया जाएगा तो यहाँ पर आप डेट ध्यान से देखिएगा, नीचे लिखा गया है 31 मई 2024 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहे तो अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके लिए सुनहरा मौका है, आप लोग अप्लाई जरूर कीजिएगा। अप्लाई करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे आप एक क्लिक करके आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं।